अपने काम के प्रति पूरी तरह समर्पित रहना ही जागरूकता है। नमस्कार, मैं नम्रता बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने खास कार्यक्रम Hello pmc में। ये कार्यक्रम हम हर हफ्ते गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को शाम चार से पाँच बजे लेकर आते हैं आपके सभी सवालों का जवाब देने के लिए। इस कार्यक्रम में हमारे साथ मौजूद होते हैं सीनियर पिरामिड मास्टर्स, जो कई सालों से ध्यान कर रहे हैं, जिन्होंने कई सालों से स्वाध्याय किया है, जो स्वाध्याय के माध्यम से, ध्यान के माध्यम से उनको ज्ञान अर्जित हुआ है, वो उस ज्ञान के माध्यम से आप लोगों को जवाब देने का प्रयास करते हैं, उस ज्ञान को आपके साथ साझा करते हैं, आपके जीवन से उन समस्याओं को दूर करने का प्रयास करते हैं जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं। इसी श्रृंखला में आज हमारे साथ इस कार्यक्रम में मौजूद हैं senior pyramid master Debjani Giri ji. तो चलिए बिना देर किए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और मिलकर स्वागत करते हैं देवजानी मैम का। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार।
जी, तो दर्शकों, कार्यक्रम की शुरुआत हो चुकी है, नंबर्स भी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आपको बस फ़ोन उठाना है, कॉल करना है और जो भी सवाल आप पूछना चाहते हैं वो आप हमसे पूछ सकते हैं। आपके सवालों के जवाब आपको लाइव प्राप्त होंगे। जी मैम, सोशल मीडिया के माध्यम से आए प्रश्नों से शुरुआत करते हैं।
यस।
मैम, इनका सवाल है, क्या Meditation हमें एक फ़िक्स टाइम पर करना चाहिए या हम किसी भी टाइम पर कर सकते हैं?
दोस्तों, मैं ये बोलना चाहूँगी कि patriji, ब्रह्मर्षि पितामह patriji जो pssm के फाउंडर हैं, वो हमेशा बोलते हैं हमें ध्यान को लेकर कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं करना चाहिए। आप ध्यान कभी भी कर सकते हैं, कहीं पर भी कर सकते हैं। जो टाइम आपको सूट करता है, आपके लिए सूटेबल होता है, जब भी आप फ्री रहते हो तो उस टाइम में अपनी आंखों को बंद करिए, अपने पैरों को क्रॉस करिए, हाथों को क्रॉस करिए और अपनी सांसों के साथ एक हो जाए। कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। Thank you so much.
Ji ma'am, बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि ध्यान जो है वो या तो ब्रह्म मुहूर्त में करना चाहिए या फिर रात को करना चाहिए, बट जैसे आपने बोला कि हम किसी भी समय कर सकते हैं, तो दूसरा चीज़ मैम ये जानना चाहूँगी कि ऐसा भी कहते हैं कि हम कहीं भी कर सकते हैं, मतलब समय भी कोई हो सकता है और कहीं पर भी हम कर सकते हैं, चाहे हम ट्रेवल कर रहे हो हम तब भी कर सकते हैं।
हम्म। यस, कहीं पर भी कर सकते हैं, चाहे आप मेट्रो में जा रहे हैं तभी भी कर सकते हैं, फ्लाइट में जा रहे हैं तभी भी कर सकते हैं, कहीं पर भी कर सकते हैं। कोई भी परिस्थिति में, घर में मृत्यु हो गई तो भी आपको ध्यान करना ही चाहिए। कई सारे लोग बोलते हैं कि पीरियड्स में हमें करना चाहिए क्या? यस, कोई भी परिस्थिति आपके जीवन में हो, आप ध्यान करना चाहिए। आप कहीं पर भी, आपकी मन इतनी दृढ़ हो जानी चाहिए ताकि आपको अगर ट्रैफिक के ऊपर भी बैठा दिया जाए तब भी आप ध्यान कर सकते हो। तो ये होता ही है, ये बहुत सारे मास्टर्स के एक्सपीरियंस है। कोई बंदिश अगर जब हम रखते हैं तो हम ध्यान में उतर ही नहीं पाते हैं। और टाइम की बात करें तो टाइम एंड स्पेस सिर्फ ये धरती पे ही हम जानते हैं। देखा जाए तो टाइम की कॉन्सेप्ट है ही नहीं। अगर यूनिवर्सल लेवल पे देखेंगे तो ना पास्ट है ना फ्यूचर है, ओनली प्रेजेंट है। ये हमारी ह्यूमन माइंड की उपज है टाइम। सूरज उग रहा है, सूरज डूब रहा है, क्या ऐसा होता है? नहीं, सूरज जहाँ पे है वहीं पे है। बस हमने अपनी सहूलियत के लिए ये टाइम का क्रिएशन इस अर्थ प्लेन में किया है। इसलिए ब्रह्मर्षि पितामह बोलते हैं, जो टाइम आपको अच्छा लगता है तो आप उस टाइम में ध्यान कीजिए। Thank you.
जी मैम, अभी आपने एक बहुत अच्छी बात बोली कि ट्रैफिक में भी हम ध्यान कर सकते हैं। आजकल ट्रैफिक इतना है कि हम जब जा रहे होते हैं तो बहुत परेशान चिड़चिड़ हो जाते हैं, लेकिन मैम इसमें एक चैलेंज आ सकता है कि ट्रैफिक में बहुत ज़्यादा शोर होता है गाड़ियों का, हॉर्न्स का, तो उस चैलेंज से कैसे डील करेंगे?
देखो, जैसे जहाँ पे हमारी माइंड आउटवर्ड हुआ वहाँ पे आप पहाड़ में भी रहेंगे तो भी वो डिस्टर्बेंस ही है, है ना। जहाँ पे मन काम किया वहाँ पे डिस्टर्बेंस है, वो चाहे ट्रैफिक हो चाहे वो हिमालय पर्वत में क्यों ना हो।
जी।
हम हिमालय पर्वत में बैठे हैं, लेकिन अगर हमारी मन इस आउटर वर्ल्ड में, इस मेटलिस्टिक वर्ल्ड में घूम रहा है तो वो ट्रैफिक के बराबर ही है, है ना। हमारी साधना इतनी डीप होना चाहिए ताकि हम कहीं पर भी बैठ के ध्यान कर सकते हैं। ऐसे देखा गया है, अगर आप देखेंगे विवेकानंद की लाइफ हिस्ट्री अगर आप पढ़ेंगे तो उनकी आसपास सब कुछ होता हुआ होता है एंड विवेकानंद आराम से डीप Meditation में बैठ जाते हैं। एक बार ऐसा भी एग्जाम्पल है कि वो बीच में है, उनके ऊपर ढेरों बुक्स हो गया है, वो कहीं बुक एरिया में बैठे हुए होंगे तो उनको कोई आसपास की कोई चीज़ अफेक्ट करता ही नहीं था। तो हम ये नहीं बोल सकते वो विवेकानंद थे तभी वो कर सकते, उनके भीतर भी वही चेतना है, आपके भीतर भी वही चेतना है। बस ये जो एक माइंड का बैरियर है कि मुझे शांत वातावरण ही चाहिए ध्यान कर ले करने के लिए, मुझे एक अच्छा प्लेस होना ही चाहिए ध्यान करने के लिए, वो एक माइंड का बैरियर है। आप देखेंगे नींद, है? आप अगर कभी ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको कहीं पर भी एक प्लेस मिल जाए ना, आप सो जाते हो।
आप इतने थक जाते हो, इतनी रिक्वायरमेंट होती है उस टाइम आपको ध्यान की, है ना। कभी कभार हम अपने घर में बहुत सोफिस्टिकेटेड लाइफ जीते हुए भी एसी चला हुआ है, आपकी बहुत अच्छी बेड है, फिर भी आपको नींद नहीं आता है।
नींद नहीं आती। हम्म।
तो यहाँ पे काम कहाँ पे प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम यहाँ पे है। बाहर क्या हो रहा है प्रॉब्लम वो नहीं है, प्रॉब्लम है कि आप क्या ले रहे हो और आपके मन में किस तरह का विचार चल रहा है। इसी मन को ही शांत कर, इसको काबू नहीं किया जा सकता, इसको हम शांत कर सकते हैं अपनी, जैसे Anapanasati ध्यान के बारे में pssm बोलता है, जब हम अपनी सांसों के साथ होते हैं, एक होते हैं, तो मन में विचार कम होता है। एंड इसको जब हम रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं तो इस मन को हम डायरेक्शन दे सकते हैं, कब उसको सोचना है कब उसको नहीं सोचना है। इतने कैपेसिटी हमारे भीतर है, लेकिन वो शक्ति को पहचानने के लिए हमें रेगुलर Meditation करनी पड़ेगी और वो स्थिति में हमें आना पड़ेगा। हमारे आसपास कुछ भी होए स्टिल हम ध्यान में उतर सकें।
जी, मतलब रेगुलर प्रैक्टिस जैसे आपने बोला, लगातार जब हम करेंगे तभी हम अपने मन को स्थिर कर पाएंगे।
यस, यस
जी, अगला प्रश्न जान लेते हैं मैम, लेकिन उससे पहले दर्शक बने हुए हैं उनसे बात कर लेते हैं।
जी, यस।
हेलो, हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
अ, जितेंद्र पाठक,
जितेंद्र जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
ग्वालियर।
बताइए क्या सवाल है आपका?
मैडम सवाल मेरा ये है कि मैं काफ़ी दिनों से आपके वीडियोस देख रहा हूँ।
जी।
तो अभी करीब तीन महीने पहले मेरे फादर चले गए, तो तब से थोड़ा सा मैं अ, तनाव में हूँ, डिप्रेशन जैसा भी फील हो रहा है।
जी।
तो ध्यान का बड़ा इम्पोर्टेंस बताते हैं इस सब में, तो मैंने कभी ध्यान किया नहीं है, तो ध्यान किस तरह किया जा सकता है, शुरुआत कैसे की जाए, कोई अ, इसके लिए ट्रेनर की ज़रूरत पड़ती है या सेल्फ कैसे कर सकते हैं, ये कुछ अ, मैं जानना चाह रहा था ध्यान के बारे में।
जी।
और क्या ध्यान के ज़रिए मैं अपने फादर से बात कर सकता हूँ?
जी।
अ, जी, अ, पहले तो है कि ध्यान कैसे करना चाहिए वो आप जानना चाहते हैं, वो तो मैं अभी भी आपको बताऊंगी ही ध्यान कैसे करना चाहिए। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि हमारी जो चैनल है pmc hindi यूट्यूब चैनल है, उसमें एक वीडियो है how to do meditation, ध्यान कैसे करेंगे। तो अगर वो आप टाइप करेंगे, सर्च करेंगे तो आपको वो पूरा वीडियो के आकार में है, वो आपको मिल जाएगा एंड आप उसको देख के ध्यान कर सकते हैं। Anapanasati ध्यान की विधि को ही हम अपनाते हैं और ये ध्यान की विधि बहुत ही सरल है। एंड एक बार आपको पता चल गया कैसे करना है तो आप अपने घर में बैठते हुए भी ध्यान कर सकते हैं। तो कुछ नहीं करना है, ध्यान का मतलब कुछ नहीं करना है एक्चुअली। जब हम कुछ नहीं करते हैं तभी वो ध्यान है। तो जब हम ध्यान करने के लिए बैठें तो आराम से रिलैक्स होके जो जगह हमें कंफर्टेबल हो रहा है, जहाँ पे हमें अच्छा महसूस हो रहा है, वैसे एक जगह को आप चुन लें। एंड आप सोफे के ऊपर, बिस्तर के ऊपर, चेयर के ऊपर या ज़मीन पर, जिस तरह की जगह पे आप बैठना चाहते हैं, आप जहाँ पे बैठना चाहते हैं आप वहाँ पे आराम से बैठें। अपनी दोनों पैर को ऐसे क्रॉस कर लें, नहीं तो अपनी आलती पालती मार के भी आप बैठ सकते हैं, जैसे आपको कंफर्टेबल होना हो रहा है। परंतु आपका पहला जो काम होना चाहिए, आपकी पैर क्रॉस होनी चाहिए। ये हमारा पहला लॉक है। दूसरी लॉक है, हमारी दोनों हाथों की उंगलियों में उंगलियों को फंसाकर उसको हल्के में अपनी गोदी में रखना होता है। देन अपनी दोनों आंखों को कोमलता से बंद करना होता है। फिर पूरा जो अपनी अवेयरनेस है अपनी पूरा फिजिकल बॉडी के ऊपर रखते हुए पूरा शरीर को पहले हम ढीला छोड़ते हैं, एक एक बॉडी पार्ट के ऊपर अवेयरनेस रखते हैं और उसको ढीला छोड़ देते हैं। और धीरे धीरे अपनी जो अवेयरनेस है वो अपनी स्वाभाविक जो सांसें चल रही है उसको महसूस करना होता है। जैसे कि अभी मैं बात कर रही हूँ तो मेरा सांस चल रही है, आप मुझे सुन रहे हो तो आपकी सांस चल ही रही है। ये जो सांस अपनी आप चल रहा है उस सांसों के साथ रहना ही ध्यान की प्रोसेस है। जब इस सांसों के साथ हम रहते हैं तो मन शून्य होता है। जब मन शून्य होता है वो पल ही हमें आराम देता है, अच्छा लगता है। मन में जो विचार चलते हैं ना, वो विचार की वजह से ही हम ज़्यादा व्यथित होते हैं। जब मन ठहर जाता है, शून्य हो जाता है, तो हमें एक शांति की अनुभूति होती है और उसके बाद उसी क्षण ब्रह्मांड की शक्ति आपके भीतर उतरता है। वो शक्ति ही आपको इस जो मानसिक तनाव आपके भीतर अभी चल रहा है, क्यों हुआ, किस लिए हुआ, बहुत सारे प्रश्न जो चल रहा है, वो प्रश्न से दूर लेके जाएगा और आपको इस प्रश्न का उत्तर भी मिलता है कि मैं ऐसा क्यों सोच रहा हूँ, क्या करूँ मैं, क्या ना करूँ मैं, ये सारे उत्तर भी हमें ध्यान से मिलने लगते हैं। लेकिन उसके लिए हमें लगातार अपना जितना उम्र उतना मिनट कम से कम ध्यान में बैठना चाहिए और लगातार 40 दिन तक आप बैठिए, उसके बाद आपको अच्छा लगेगा और आप इस ध्यान को कंटिन्यू रख सकते हैं। और इसका ये ध्यान तो आप करेंगे, कैसे करेंगे वो मैंने बताया, बाकी आप यूट्यूब चैनल में जाके भी देखिए। एंड दूसरी बात जो आपको करनी है, जो दूसरी वर्क आपको करना है, एक बुक है एक आत्मा की यात्रा, इंग्लिश में भी इस बुक का बुक है जिसका नाम है सोल जर्नी। जब इस बुक को आप पढ़ेंगे तो मृत्यु के बाद क्या होता है, मृत्यु के बाद की लाइफ क्या है, हमारी लाइफ प्लान क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको उस बुक से मिलेगा। ये बुक्स जो है ये कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है, ये मास्टर्स की एक्सपीरियंस के थ्रू जो इन्फॉर्मेशन मिला है उसको उस बुक के ऑथर ने एक किताब का रूप दिया है, जिससे कि हमें बहुत कुछ अपने बारे में, अपने आत्मस्वरूप के बारे में पता चलता है। तो ये बुक आपको डेफिनेटली मदद करेगा। एक है योर सोल जर्नी और एक है डेस्टिनी ऑफ द सोल, दो किताब है। इसको अगर आप पढ़ेंगे तो आपको इस जो सिचुएशन, ये जो परिस्थिति आपके जीवन में आया है, इससे आप ऊपर उठ सकते हो और सत्य को जान सकते हो। Thank you so much.
जी, तो जितेंद्र जी, यहाँ पे मैम ने आपको कुछ बुक रिकमेंड्स करी हैं, वो उन बुक्स को आप ज़रूर पढ़िए, ज़रूर मंगवाइए। साथ ही ध्यान आपने पूछा था कि कैसे करना है, तो मैम ने ध्यान की विधि भी बताई, ध्यान का महत्व भी बताया। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health, PMC Hindi clips, इन चारों यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप जो जो पूछना चाहते हैं, जो जो जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, वो आपको खुद ब खुद मिल जाएगी। और साथ ही यदि आप हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ के ध्यान करना चाहते हैं तो हम हर वीकेंड पर ध्यान करवाते हैं। मास्टर बनो dot P M C Hindi dot com पर जाके आप इसके लिए रजिस्टर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है, क्या Meditation से फाइनेंस प्रॉब्लम सॉल्व्ड होती है क्या?
देखिए, Meditation से फाइनेंशियल प्रॉब्लम सॉल्व होती है ये सच है, लेकिन कैसे होती है ये जानना है। कई सारे जो ध्यानी है वो मेरा जो वीडियो है आत्मा की यात्रा, उसको देखकर मुझे फ़ोन करते हैं कि आपने अपनी आत्मा की यात्रा में बोला है कि आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम ध्यान करके ठीक हुआ है। लेकिन उसके लिए सिर्फ ध्यान ही नहीं करना है, बहुत कुछ और भी करना होता है। ध्यान में ऐसा क्या होता है कि आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम ठीक होता है, वो जानना जरूरी है। एक्चुअली ध्यान में क्या होता है, ध्यान में आपको शक्ति की प्राप्ति होती है, ब्रह्मांड की शक्ति आपके भीतर उतरता है। पहले आपकी मन शांत होता है, है ना। जब मन शांत होता है तो शक्ति की प्राप्ति होती है एंड आपकी जो बुद्धि है वो बढ़ता है। पहली बात तो जो मन शांत होता है ना, तो उससे आपको समझ में आता है, मन शांत होता है तो आपको पता चलने लगता है, एक नोइंगनेस आता है कि मेरा जो चैलेंजेस आ रहा है लाइफ में फाइनेंशियली, वो किस लिए आ रहा है एक्चुअली, इसमें मैं कितना जिम्मेदार हूँ, मैं कहाँ कहाँ पे काम और मुझे करना है, कहाँ कहाँ पे मेरी कमियाँ हैं। कई बार हम अपनी फाइनेंशियल चैलेंज के लिए दूसरों को जिम्मेदार ठहरा देते हैं कि उसकी वजह से मेरा ऐसा हो गया, नुकसान हो गया। लेकिन जब आप शांत रहेंगे, मन स्थिर रहेगा, तभी आपको उस प्रॉब्लम के बारे में पता चलेगा। जैसे एक ठहरता हुआ पानी में ही अगर कॉइन गिर गया है तो वो अपने आप दिखाई देने लगता है, लेकिन अगर एक गंदा पानी है, मेल पानी है, अगर उसमें आपकी कॉइन गिर गया वो दिखता नहीं है। ठीक वैसे ही आपकी लाइफ की जो चैलेंज है उसका कारण क्या है वो आपकी ठहरता हुआ शून्य मन में ही आपको पता चलता है। फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, जो ब्रह्मांड की ऊर्जा आपके भीतर उतरता है उससे आपकी बुद्धि जो है ना वो शार्पन होती है। वो बुद्धि ही आपको आगे क्या करना है वो रास्ता आपको दिखाता है। जब मन अशांत हो जाता है ना तो बुद्धि काम करना बंद कर देता है, लेकिन जब ऊर्जा की प्राप्ति होती है तो बुद्धि का जो तीव्रता है वो बढ़ता है, जो शार्पनेस है वो बढ़ता है, जिससे कि आप जान पाते हो आपको किस डायरेक्शन में जाना है, आपको एक्चुअली करना क्या है। फिर आप उस डायरेक्शन में जाते हो और फिर उस काम के लिए जो ऊर्जा भी चाहिए, क्योंकि हर कार्य के लिए हमें ऊर्जा चाहिए, तो ध्यान से जो ऊर्जा की प्राप्ति होती है उस ऊर्जा के माध्यम से जब हम कार्य करते हैं, पॉजिटिव माइंड होते हैं, मिराकुलस माइंड हमारी होती है, तो ऑटोमेटिकली हम जो करना चाहते हैं अपनी फाइनेंशियल चैलेंज को ओवरकम करने के लिए उसको करते हैं और उससे सक्सेसफुल भी होते हैं।
जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं।
यस,
मैम, इनका प्रश्न है, मैं ध्यान कर रहा हूँ लेकिन बॉडी में वीकनेस लग रही है तो हम क्या करें?
सॉरी, और एक बार।
मैं ध्यान कर रहा हूँ लेकिन बॉडी में वीकनेस लग रही है तो मैं क्या करूँ?
एक्चुअली दोस्तों, ये जो हमें वीकनेस की फीलिंग हो रही है, ये एक्चुअली वीकनेस नहीं है। जब ऊर्जा की प्रवाह आपके, जब फिर से मैं बोलना चाहूँगी, जब आप अपनी सांसों के साथ एक होते हो, मन शून्य होता है। मन शून्य हो से, होने से ऊर्जा की प्रवाह आपके भीतर होने लगता है। आपके मस्तक के ऊपरी भाग सहस्रार में स्थित ब्रह्मरंध्र के द्वारा आपकी एथरिक बॉडी में वो ऊर्जा उतरने लगता है। ये ऊर्जा जब एथरिक बॉडी में उतरता है, इस एथरिक बॉडी में आपकी बहत्तर हजार नाड़ियां हैं और सेवन एनर्जी सेंटर है। ये नाड़ी मंडल जब शुद्धिकरण होता है तो आपको लगता है कि एक अनइजीनेस, एक बेचैनी, ये एक इरिटेशन, ये सब आपको होता है। तो आपको लगता है कि मैं वीक हो रहा हूँ। एक्चुअली वो नहीं है, ये क्लींजिंग का एक प्रोसेस है और वो प्रोसेस का फीलिंग जो है वो आपको लगता है कि वीकनेस है। एक्चुअली वो वीकनेस नहीं है। अगर आपको ऐसा फील हो रहा है तो आप ध्यान से पहले डेफिनेटली एक ग्लास पानी पीजिए, और जब आपको वीकनेस फील हो रहा है ध्यान के दौरान तो आंख को बंद करते हुए आप अपने पास जो बॉटल में रखे हुए बॉटल, बॉटल का पानी पीजिए, फिर से आप ध्यान में बैठ जाइए। और ध्यान के पश्चात भी आप पानी पीजिए, नेचर के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, शाकाहारी बनिए। जब ये तीनों चीज़ें चीज़ों के साथ आप ध्यान करेंगे तो ऑटोमेटिकली धीरे-धीरे आपकी जो ऊर्जा है वो बढ़ती जाएगी और धीरे-धीरे आप एनर्जेटिक फील करने लगेंगे। Thank you so much.
जी, तो दर्शकों आपको एक बार फिर से याद दिलाना चाहूँगी कि यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे चारों यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब करें। हमारे यूट्यूब चैनल के नाम मैं आपको बता रही हूँ, PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health, PMC Hindi clip. इन चारों यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि इन चारों यूट्यूब चैनल्स पर आने वाली प्रत्येक वीडियो से आपके ज्ञान की वृद्धि होती है। आप ध्यान के महत्व को समझ पाते हैं, ध्यान की विधि को जान पाते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल्स पे आपको गाइडेड Meditation की वीडियोस मिलेंगी, म्यूज़िक Meditation की वीडियोस मिलेंगी, बहुत सारे कार्यक्रम हम आपके लिए लेकर आते हैं जिसमें हम आपको ध्यान का महत्व बताते हैं, अध्यात्म का महत्व बताते हैं। हम आपके लिए स्वाध्याय की सीरीज़ लाते हैं, परिवर्तन की सीरीज़ लाते हैं, जिसमें आप ये जान पाते हैं कि कैसे आप बुक्स अगर रीड नहीं कर पाते हैं तो आप बुक्स के सार को हमारे मास्टर्स के थ्रू समझ पाते हैं। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल्स पर बहुत सारे लोग अपना ज्ञान साझा करते हैं, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस आप सुन पाते हैं, उन एक्सपीरियंसेस के माध्यम से आप रिलेट कर पाते हैं कि आपकी लाइफ में भी सेम ही चैलेंजेस हैं, लेकिन कैसे वो लोग अपने ध्यान के माध्यम से उन चैलेंज से ओवरकम होते हैं। वैसे आप भी ध्यान कर सकते हैं और ध्यान के माध्यम से उन चैलेंजेस से ओवरकम कर सकते हैं। तो इसीलिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल्स को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। जी मैम, दर्शक बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
मेरा नाम अनीता है, मैं आसाम से बोल रही हूँ।
जी अनीता जी, क्या जानना चाहते हैं आप?
एक्चुअली मेरे घर में एक मैंने पेशेंट है, किडनी प्रॉब्लम है उनको।
जी।
तो जस्ट स्टार्ट ही हुआ है, उतना ज़्यादा सीरियस अब तक हुआ नहीं है, जस्ट स्टार्टिंग है उनका।
जी।
तो वो कैसे Meditation करे, कितने वक्त तक Meditation करे जो ठीक हो पाएंगे?
जी।
जी, तो, अ, जैसे कि आप बता रहे हैं कि आपके घर में जो है वो उनको किडनी का चैलेंज है, तो पहले तो उनको ध्यान तो करना ही है, लेकिन जब हमें कोई फिज़िकल चैलेंज आता है तो उसके लिए अपनी ध्यान की जो समय है वो बढ़ानी है। बेसिकली हम बोलते हैं कि अपना जितना उम्र उतना मिनट आपको ध्यान कीजिए। लेकिन अगर हमें हमारी ऑर्गेनिक कोई चैलेंज है या कोई और डिजीज़ है तो उसके लिए हमें कम से कम थ्री टू फोर आवर्स ध्यान करना ही चाहिए।
और ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा जो ग्रुप Meditation है वो उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्योंकि ग्रुप Meditation में हमें ज़्यादा एनर्जी की प्राप्ति होती है। एंड जो पूर्णिमा ध्यान है उसको फुल नाइट Meditation जहाँ जिसमें होता है उसमें ज्वाइन करके ध्यान करना चाहिए। अखंड ध्यान होता है उसमें ध्यान करना चाहिए। जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप Meditation ज्वाइन करेंगे उतना ज़्यादा एनर्जी आपको मिलेगा। ये सारा जो कार्यक्रम है ये हमारी pmc hindi के माध्यम से आप कर सकते हैं। इसमें यूट्यूब चैनल में हमारा पूर्णिमा ध्यान, अमावस्या ध्यान, अखंड ध्यान, संकल्प ध्यान, ये सब कुछ होता है। तो आप हमारे जो यूट्यूब चैनल है उसके साथ जुड़ के रहिए तो डेफिनेटली सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहेगा। एंड दूसरी बात जो आपको, जो कार्य आपको करनी है वो है पिरामिड पावर को यूज़ करना। जब हम पिरामिड के नीचे बैठ के ध्यान करते हैं तो जो शक्ति है उसका दायरा तीन गुना बढ़ जाता है, जिससे कि हमारी हीलिंग जो है वो बहुत फास्ट हो जाती है। इसलिए अगर आपके घर के आसपास कहीं पिरामिड सेंटर है तो वहाँ पे जाके आप ध्यान कर सकते हैं, या नहीं तो आप अपनी घर में टू बाई टू का पिरामिड कम से कम मंगवा के उसको वाल में हैंग करके उसको भी उसके नीचे बैठ के ध्यान कर सकते हैं। जितना ज़्यादा समय जो आपके घर में जो भी व्यक्ति है वो ज़्यादा समय पिरामिड के नीचे बैठेंगे तो उतना ज़्यादा ऊर्जा उनको मिलेगी। ऐसे भी हो, ऐसे भी आप कर सकते हैं कि जैसे जहाँ पे वो सो रहे हैं अगर वहाँ पे हम टू बाई टू का पिरामिड, दो तीन पिरामिड कम से कम इंस्टॉल कर देंगे तो पूरी रात उनको सोते हुए भी ऊर्जा मिलती रहेगी। Pyramid recharge water, pyramid recharge जो खाना है वो हम रिचार्ज करके पिरामिड के द्वारा वो खाना खाएं। अगर दवाइयाँ भी ले रहे हैं तो पिरामिड उसके ऊपर रख के वो दवाइयाँ को यूज़ करें। जब आप ये सब कार्य करेंगे तो ऑटोमेटिकली धीरे-धीरे आप डिफरेंट तो फील करेंगे एंड धीरे-धीरे आपकी जो ऑर्गन्स है वो धीरे-धीरे स्ट्रांग होता जाएगा।
जी, तो अनीता जी आपने ध्यान के बारे में पूछा था, मैम ने ध्यान के बारे में बताया। सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि वहाँ पे आप ध्यान को और गहराई से जान पाएंगे। दूसरा, मैम ने यहाँ पे आपको पिरामिड यूज़ करने के लिए कहा है, तो यदि आपके नज़दीकी क्षेत्र में पिरामिड सेंटर आपको नहीं पता है कहाँ है तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं W W W dot P M C Hindi dot com. वहाँ पे एक सेक्शन है pyramid meditation सेंटर्स का, वहाँ आप जाएंगे तो आपको ये जानकारी प्राप्त हो जाएगी कि आपके नज़दीकी क्षेत्र में पिरामिड सेंटर कहाँ अवेलेबल है। और साथ ही अगर जैसे मैम ने बोला कि आप अपने घर पे पिरामिड्स मंगवा सकते हैं, तो उसके लिए आप हमारी वेबसाइट ऊर्जाफाई डॉट कॉम पे जा सकते हैं और वहाँ से जो जो पिरामिड्स मैम ने आपको बोले हैं यूज़ करने के लिए, उन पिरामिड्स को आप मंगवा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक भी जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो
हेलो,
जी, नमस्कार, नाम बताइए अपना।
मेरा नाम मनोज राज है जी।
जी मनोज जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं लखनऊ से बोल रहा हूँ।
बताइए क्या सवाल है आपका?
मेरा क्वेश्चन यही था Meditation के लिए बताइए जब मैं
Meditation?
जी जी।
जी, क्वेश्चन अपना रिपीट करिए।
क्या इस Meditation के लिए मुझे जानना था कैसे करना है क्या है क्या इसके बेनिफिट हैं क्योंकि बहुत लोग जी।
जी। जी। जी मैम।
Meditation से हमें हमारी जो मन है उसको शांति मिलती है, एक, एक सुकून का अनुभूति हमें होता है। हमारी अगर शारीरिक कोई बीमारियां हैं तो वो ठीक होती है। हमारी जो बुद्धि है वो तीक्ष्ण होती है या शार्पन होती है, जिससे कि हम अपने लाइफ के डिसीजन खुद ले सकते हैं। चौथा, हम अपने आप को जान सकते हैं कि हम कौन हैं, हम कहाँ से आए हैं, हम कहाँ जाएंगे, हमारे इस जीवन का पर्पस क्या है और हम जिससे आए हैं वो कौन है, ये परमात्मा कौन है। तो बेनि-, क्या बेनिफिट नहीं है pyramid meditation की, वो मैं क्या बोलूँ आपको। हर तरह अगर हमें इस जीवन को समझना है, जानना है, इस जीवन को जीना है, तो हमें ध्यान की आवश्यकता है। ये ध्यान की शक्ति ही हमारी जीवन को चला रहा है। इसमें जो ब्रह्मांडीय शक्ति मिलता है यही हमारी जीवन, जीवनी शक्ति है। इस शक्ति के माध्यम से ही हम इस जीवन को जी रहे हैं। तो ये हमारे लिए खाने से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस बात को समझने के लिए पहले हमें ध्यान करना पड़ेगा। और ध्यान कैसे करना है, आप अपने घर में रहते हुए आप अपने घर में एक ऐसा, ऐसे कोने को चुन लें, ऐसे स्थान को चुन लें जहाँ पर बैठ के आपको अच्छा लगता हो। अपनी दोनों पैर को क्रॉस करके बैठिए, सोफे के ऊपर, चेयर के ऊपर या ज़मीन पर, जहाँ पर आपको कंफर्टेबल हो रहा है वहाँ पर आप आराम से बैठ जाइए। दोनों पैर को क्रॉस करें। अगर आप आलती पालती मार के बैठ सकते हैं तो आलती पालती मार के बैठे। देन अपनी दोनों हाथों की उंगलियों में उंगलियों को ऐसे फंसा लें और उसको गोदी में रखें। अपनी दोनों आंखों को कोमलता से बंद कर लें। पूरी शरीर को ढीला छोड़ते हुए धीरे-धीरे अपनी जो सांस है, स्वाभाविक सांस है, उसको महसूस करें। ये सांस बाहर से भीतर आती है और फिर भीतर से बाहर जाती है। लगातार ये प्रोसेस हमारे साथ हो रहा है, चल रहा है। ये जो सांस चल रहा है उसी सांसों के साथ हमें रहना है।
जब इस सांसों के साथ हम रहेंगे तो ब्रह्मांड की ऊर्जा हमारे भीतर प्रवाहित होएगी, जिससे हमें शांति की अनुभूति होएगी, हमारी शरीर स्वस्थ होगा, बुद्धि तीक्ष्ण होएगी और हम अपने जीवन को जान सकते हैं, समझ सकते हैं। तो बस आपको ध्यान कैसे करना है मैंने बताया, आप हमारे यूट्यूब चैनल में जाकर भी ध्यान कैसे करना है उसके रिगार्डिंग वीडियोस है, आप उस वीडियो को देखें। और एक वीडियो हमारी PMC Hindi यूट्यूब चैनल में है जिसका नाम है स्पिरिचुअल रियलिटी, इसको भी आप सर्च करेंगे तो ये भी आपको हमारी यूट्यूब चैनल में मिलेगा, इसको भी देखिए, देखिए, समझिए। और हमारी वीकेंड में भी ध्यान होता है, उसको भी आप कीजिए। हम अभी पंद्रह जुलाई से रात्रि ध्यान भी शुरू करने वाले हैं, उसके साथ आप जुड़ के ध्यान कर सकते हैं। ग्यारह अगस्त से हम मास्टर बनो प्रोग्राम लेके आ रहे हैं, आप उसके साथ भी मिलकर ध्यान कर सकते हैं। pmc hindi का यही एक प्रयास है कि हर एक व्यक्ति ध्यानी बने, इसी प्रयास में हम लगे हुए हैं। बस आप अपने जीवन में इस ध्यान को अपना लीजिए और अपने जीवन को सुंदर बना लीजिए। Thank you.
जी, तो सर जैसे कि मैम ने यहाँ पे आपको बताया ध्यान की विधि कैसे करनी है, ध्यान का महत्व भी मैम ने आपको यहाँ पे समझाया, तो आज से ही आप ध्यान की यात्रा को शुरू करें। 40 डेज़ तक आपको मिनिमम ध्यान का चैलेंज लेके आप ध्यान शुरू करें कि 40 डेज़ तक तो आपको बिना तोड़े ध्यान करना है, नियमित ध्यान करना है और 40 डेज़ के बाद अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, इससे पहले अभी एक दर्शक को आपने बहुत सारे पिरामिड्स का उपयोग करने के बहुत सारे तरीके बताए थे, तो यहाँ पे पिरामिड एक ऐसा जादू की छड़ी जैसा लग रहा है कि पिरामिड के उपयोग से हम कितनी सारी चीज़ें कर सकते हैं। मैं चाहूँगी मैम कुछ एक दो एक्सपेरिमेंट्स भी आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर करें कि जो आपने खुद पर्सनली पिरामिड के साथ किए हो।
बेसिकली पिरामिड वाटर को अभी मैं तो पहले भी पीती थी, लेकिन अभी ये समर में मैंने अपनी एक नया मटका खरीद के उसके ऊपर पिरामिड रख के मैं यूज़ कर रही हूँ। तो जब पिरामिड वाटर हम बेसिकली जब पहली बार बोलते हैं कि जब पहले आप उस मटके के ऊपर पिरा, पिरामिड रखें तो पहले आठ घंटा उसको रख लीजिए, फिर उसके बाद उस पानी को आप यूज़ कीजिए। रोज़ वैसे नहीं करना है, पहली बार ऐसे करना है। फिर आप उसमें पानी भरते रहिए और पिरामिड उसके ऊपर रखिए एंड आप उसका पानी पीजिए। एंड जैसे कई बार हमारा मन करता है कि हम बाहर से के खाने खाएं, लेकिन एनर्जी का इम्पैक्ट, क्योंकि जो खाना बनाता है उसका इम्पैक्ट, उसकी एनर्जी का इम्पैक्ट उस खाने में रहता है। तो हम अभी क्या किया कि कॉपर का पिरामिड उसको बना के मंगवा के रखे हैं। अगर कभी वैसे तो मंगाते नहीं हैं, अगर मंगाते हैं तो पहले उसको दस मिनट उसके ऊपर वो पिरामिड को रखते हैं, फिर वो उसमें जो नेगेटिव एनर्जी है वो फिर एनर्जाइज ख़त्म हो जाती है एंड ये खाना एनर्जाइज होता है, वो खाने को हम खा रहे हैं। तो बाकी मैंने अपनी बच्चों की स्टडी टेबल के ऊपर पिरामिड्स रख के देखा है कि जब वो पिरामिड्स को रख के पढ़ाई करते हैं तो उनकी जो पढ़ाई में मन और लगता है। और हमने ये भी एक्सपेरिमेंट किया है कि जब कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है या इसका सल्यूशन क्या है होना चाहिए वो समझ में नहीं आ रहा है, या कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है, तो जब पिरामिड को पहनकर बच्चे उस कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे हैं फिर से, तो वो कॉन्सेप्ट जो है वो उनको समझ में आ रहा है। तो मेरे घर में तो पिरामिड मतलब मेरा घर का एक पार्ट है। जैसे मेरा घर में अगर आप देखेंगे तो छोटे बड़े होके कम से कम चालीस पचास पिरामिड होंगे।
वाह।
लेकिन इसको ना एक मान्यता के तौर पर नहीं लेना चाहिए, ये साइंस है। पिरामिड की जो एंगल है वो ऐसे बनी हुई है जिससे कि कॉस्मिक एनर्जी जब पिरामिड के थ्रू आता है तो वो एनर्जी मल्टीप्लाई हो जाती है। इसको ऐसा नहीं कि जैसे हम एक बिलीफ सिस्टम होती है ना, ये पहनने से मेरा ठीक होता है, ये पहनने से मेरा गलत होता है, वो नहीं करना है। हमें इसके पीछे की विज्ञान को समझते हुए पिरामिड को यूज़ करना है। पिरामिड को हमें रख के पूजा नहीं करना है, लेकिन पिरामिड का रेस्पेक्ट करना है, उसको थैंक यू करना है, लेकिन उसको चंदन सिंदूर लगा के उसका पूजा वो नहीं करना है।
जी। जी।
ओके, तो पिरामिड को आज एक इंस्ट्रूमेंट आप उसको यूज़ कीजिए। जैसे हर एक चीज़ आपके काम में आता है और आप उसको थैंक्स करते हो, ऐसे ही पिरामिड को भी जब हम थैंक यू करते हैं कि आपकी वजह से मेरा इतना इम्प्रूवमेंट हो रहा है, तो फिर वो पिरामिड की जो ऊर्जा है वो और बढ़ती भी है। तो उसको रेस्पेक्ट भी करना चाहिए। हाँ।
जी मैम, अभी आपने एक पॉइंट बताया जो बहुत अच्छा लगा कि अगर हम बाहर से खाना लाते हैं तो उस पर भी हम पिरामिड रख सकते हैं।
हम्म।
तो आपने बताया कि जो खाना बनाता है उसकी ऊर्जा का भी बहुत प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
अगर कोई नेगेटिव थिंकिंग के साथ खाना बना रहा है और अगर हम उस खाने का सेवन कर रहे हैं तो वो हमारे ऊपर नेगेटिव प्रभाव डालेगा।
हम्म। देखिए, वो बंदा जानबूझ के नेगेटिव नहीं हो रहा है, उसकी घर में परिस्थिति जिस हिसाब से है उसी हिसाब से उसकी माइंडसेट है, उसकी प्रकृति वैसा ही है, है ना। अगर आपकी तामसिक माहौल है तो आपकी तामसिक बुद्धि है, तामसिक माइंडसेट है, तो उसमें उसकी कोई ये नहीं है, उसकी कोई गल, गलती नहीं है, परंतु वो अपनी काम भी तो करेगा, तो उसी माइंडसेट से वो खाना को खाने को बनाता है। तो फिर उसकी प्रभाव, जिस जो खाना जो बनाता है उसकी एनर्जी उस खाने में ट्रांसफ़र होती है, क्योंकि वो हिला रहा है, उसको टच कर रहा है, तो उसकी एनर्जी का प्रभाव उस खाने पे पड़ता है। फिर उस खाने को जब आप खाते हो तो ऑटोमेटिकली उसकी एनर्जी आपके भीतर ट्रांसफ़र होना स्वाभाविक है। इवन वो बना रहा है, अगर मान लीजिए अच्छा बंदा भी बना है, लेकिन जो लेके आप तक पहुंचा रहा है वो पर्सन भी उसकी एटीट्यूड कैसा है। बंदा तो कभी खराब होता ही नहीं कि उस वो भी वही भगवान का स्वरूप है, लेकिन उसकी जो गुण है उस गुण का प्रभाव जो कैरी करता है उसके ऊपर भी पड़ता है।
तो जो ला रहा है उसका भी पड़ेगा इम्पैक्ट।
यस यस इवन आप ध्यानी हो, परंतु जिस क्षण आप खाना बना रहे हो, अगर उस क्षण आप कहीं ना कहीं किसी के ऊपर अशांतता में हो या गुस्सा आ रहा है, तो फिर भी उस खाने में वो आप उस उस एनर्जी को फिर ट्रांसफ़र कर रहे हो। तो इसलिए होता है, ध्यानी होने के बाद बावजूद भी कई बार ऐसे होता है कि हम किसी ना किसी बात के ऊपर मतलब बहुत व्यस्तता में आ जाते हैं, चिंता में आ जाते हैं। तो इसलिए हमेशा जब हम खाना बनाते हैं बहुत अवेयरनेस के साथ घर में खाना बनाना चाहिए, ताकि जो खाना बने वो पॉजिटिव ऊर्जा से बने।
जी। जी, तो यानी कि आपका कहने का ये मतलब है कि अगर मन में विचार चल रहे हैं तो उस समय कुकिंग ना करते हुए थोड़ा ध्यान करके फिर हम कर सकते हैं।
ना करें, फिर फिर मन को शांत करें, नॉर्मल हुए, पानी पी लें, हैं, फिर जाके हम कुकिंग करें।
हम्म। जी।
ज़बरदस्ती खाना बनाना पड़ रहा है, इसलिए जब आप खाना बना के देते हो तो वो खाने में कोई ऊर्जा ही नहीं होती, बस पेट भरने के लिए आप वो खाना उनको देते हो।
जी।
तो इसलिए हर व्यक्ति को ध्यानी होना चाहिए।
जी, अगला सवाल जान लेते हैं मैम।
यस,
मैम इनका प्रश्न है, अभी खाने की बात हो रही थी तो इनका यही प्रश्न है, डाइट कैसी लेनी होती है, ध्यानी की दिनचर्या कैसी होनी चाहिए?
देखिए ध्यानी, मैं तो ये बोलती हूँ हर एक व्यक्ति को ध्यानी होना चाहिए। संसार में हर एक व्यक्ति, हर एक व्यक्ति अगर ध्यानी बनेगा तभी ये जो सुंदर समाज एक निर्माण हो सकता है, जो patriji का जो स्वप्न है धरती पे स्वर्ग की स्थापना, वो संभव हो सकता है। तो हर एक व्यक्ति जो ध्यानी बनना चाहता है उसका डाइट सात्विकता से भर जाना चाहिए। उसकी जो खाना है उसमें सात्विकता होनी चाहिए। सात्विकता मतलब सात्विकता खाने जब हम खाते हैं तो हमारी मन शांत रहता है। अगर हम तामसिक या राजसिक खाना खाते हैं तो हमारी मन अशांत से भरा रहता है, फियर से भरा रहता है, गुस्से से भरा रहता है, इनसिक्योरिटी से भरा रहता है। जब हम सात्विक भोजन करते हैं, सात्विक भोजन किसको बोलते हैं? फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, कम तला हुआ भुना हुआ खाना, जूसेस, ज़्यादा पानी, ड्राई फ्रूट्स, ये सब जो खाना होता है ये सात्विकता खाने में जाता है। जब इस तरह का खाना हम खाएंगे तो ऑटोमेटिकली हमारी जो मन है वो शांत रहेगा। जब मन शांत रहेगा तो ऑटोमेटिकली जब आप साधना में बैठेंगे तो जल्दी डीप Meditation में जा सकते हैं।
दूसरी बात, क्या दिनचर्या उसका होना चाहिए? उसकी सुबह जब वो उठता है तो ध्यान करके ही उठना चाहिए, एंड जब वो सोता है तो ध्यान करके ही सोना चाहिए। एंड उसको नेचर के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाहिए। एंड का क्लासिकल हिंदुस्तानी जो इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िक है उसको सुनना चाहिए। एंड प्रत्येक दिन जो ज्ञान, जो बुक्स वो पढ़ रहा है ध्यान की दौरान, साधना के दौरान, जैसे कि pssm बोला जाता है, ध्यान के साथ साथ हमें बुक्स भी पढ़ना चाहिए। वो बुक्स किसी ना किसी के साथ शेयर करना चाहिए, डिस्कशन करना चाहिए, जिसको हम सज्जन सांगत्य बोलते हैं। जो हमने सीखा उसको किसी ना किसी के साथ रोज़ शेयर करना चाहिए। एक दिन में कम से कम एक व्यक्ति को ध्यान के बारे में बताना चाहिए। तो ये सब जब हम करेंगे तो देखेंगे कि हमारे जीवन एक जो दिशा में जा रहा था, एक अलग ही दिशा में हमारे जीवन जा रहा है, जो आपके साथ कनेक्ट करता है। हम अपने साथ रहते हुए भी अपने साथ नहीं होते हैं ध्यान से पहले, हमेशा हमारी मन जो है वो बहिर्मुखी होता है। जब हम इस तरह का जीवन जीते हैं तो हमारा कनेक्शन खुद के साथ होता है, मतलब अपनी चेतना के साथ, अपनी जो स्वरूप है, दिव्य स्वरूप है, उसके साथ हमारी कनेक्शन बनती है। फिर हम अपनी विश्व स्वरूप को जानते हैं, हम अपनी ब्रह्म स्वरूप को जानते हैं। तो ये धीरे धीरे प्रोसेस है और ये प्रोसेस रोज करना है, प्रत्येक दिन करना है। Thank you.
जी, तो दर्शकों, इस कार्यक्रम में हम आपको बताते हैं कि कैसे आप ध्यान के माध्यम से, अध्यात्म के माध्यम से अपने जीवन को और बेहतर बना सकते हैं।
कैसे इसने किया है?
इस कार्यक्रम में आप हमारे साथ जुड़ते हैं, अपने सवाल हमसे पूछते हैं और हम आपके सवालों के जवाब लाइव देते हैं। ऐसे ही हम बहुत सारे कार्यक्रम pmc hindi पर लेकर आते हैं जिसमें हम आपकी लाइफ को बेहतर बनाने की बात करते हैं। ऐसा ही एक नया कार्यक्रम लाइफ हो तो ऐसी बहुत जल्द pmc hindi पे शुरू होने वाला है। 17 जुलाई से हर बुधवार को रात 8 बजे ये कार्यक्रम प्रसारित किया जाएगा। इस कार्यक्रम में हम बड़े-बड़े लाइफ कोचेस, साइकोलॉजिस्ट, बड़े-बड़े मोटिवेशनल स्पीकर्स, इन्फ्लुएंसर्स को इस कार्यक्रम में लेकर आएंगे और उनसे चर्चा करेंगे लाइफ के चैलेंजेस के बारे में, कैसे आप अपने लाइफ में अलग-अलग रिश्तों के बारे में बात कर सकते हैं, जान सकते हैं, उन्हें ठीक कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में हम ये चर्चा करेंगे। तो 17 जुलाई से हर बुधवार को रात 8 बजे से इस कार्यक्रम की शुरुआत होने वाली है, तो ज़रूर इस कार्यक्रम को भी देखिएगा और ढेर सारा प्यार भी दीजिएगा। जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है, रूट चक्रा को एक्टिवेट करने के लिए कितने दिन का Meditation करना होता है, क्या प्रोसेस होता है?
आ, मैं तो ये बोलूँगी, मैं क्या ब्रह्म ऋषि पितामह patriji का जो कहना है वही बात मैं आप सबको बो, बोलना चाहूँगी कि सार बोलते हैं कि हमें चक्राज की एक्टिवेशन करना, करने के लिए ध्यान नहीं करना है। जब हम ध्यान करते हैं तो चक्र एक्टिवेशन एक बाई प्रोडक्ट है, वो अपने आप होएगा। ओके, पहले जानते हैं कि ध्यान क्या है। मन की शून्य अवस्था ध्यान है। इस शून्य अवस्था को प्राप्त करने के लिए हमें अपनी सांसों के साथ रहना होता है। जब हम अपनी सांसों के साथ रहते हैं तो मन शून्य होता है और ब्रह्मांड की शक्ति आपके भीतर उतरता है। ये जो आपके भीतर मैं बोल रही हूँ, ये आपकी सेकेंड बॉडी में उतरता है, जिसको बोलते हैं एथरिक बॉडी या एनर्जी बॉडी। इसी बॉडी में आपकी 72,000 नाड़ियाँ हैं और 7 एनर्जी सेंटर है। जो फर्स्ट एनर्जी सेंटर है उसको बोलते हैं मूलाधार चक्र। जब ऊर्जा प्रवाहित आपके भीतर होएगी तो ऑटोमेटिकली जहाँ जहाँ पे आपकी ऊर्जा की आवश्यकता है वो ऑटोमेटिकली ही जाएगी। उसको हमें ले जाने की ज़रूरत ही नहीं है। जब हम ले जाने की कोशिश करते हैं तो हम अपनी मन को ही यूज़ कर रहे हैं। जब मन को यूज़ कर रहे हैं तो ऊर्जा की बहाव बंद हो जाएगी। ब्रह्मांड की शक्ति और आपके भीतर जो बैरियर है वो आपकी मन है। तो जो प्रोसेस ऑटोमेटिकली हो रहा है उसको होने दीजिए ना। तो इसके लिए कोई प्रयास की आवश्यकता नहीं। आपका काम इतना ही है कि आप ध्यान के साथ जुड़ें, आप रोज साधना करें, अपना जितना उम्र उतना ध्यान करें, ज़्यादा से ज़्यादा समय ध्यान करें। और मूलाधार चक्र को अगर सचमुच आप एक्टिवेट करना चाहते हो तो वो ध्यान में तो होगा ही, लेकिन मूलाधार चक्र का जो, जो जो एलिमेंट्स है वो क्या है, वो पृथ्वी तत्व है। तो पृथ्वी के साथ ज़्यादा कनेक्शन बनानी है, मदर अर्थ के साथ हमें ज़्यादा कनेक्शन बनानी है। मतलब आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मदर अर्थ के साथ स्पेंड करना है, बिताना है। जैसे पार्क वगैरह में आप जा रहे हो तो ज़मीन के ऊपर बैठिए, उसमें लेट जाइए, मदर अर्थ को हग कीजिए। जो मोटे मोटे ट्रीज होते हैं उनको आप हग कीजिए, फूलों को निहारिए, पत्तों को निहारिए, पेड़ों को निहारिए। हैं? जितना आप मदर अर्थ के साथ कनेक्शन बनाएंगे उतना आपकी जो मूलाधार चक्र है वो बैलेंस होता जाएगा। लेकिन साथ साथ ध्यान भी करना है।
जी मैम, आपने जो चक्रों के बारे में इतनी डीप नॉलेज अभी शेयर करी, तो मुझे लगता है कि जो दर्शक है जो ध्यान करते हैं, ध्यान के साथ साथ उन्हें स्वाध्याय करना भी बहुत ज़रूरी है ताकि वो भी इतना जो इसके पीछे का साइंस है उसको समझ पाएँ।
यस,
तो मैम मैं चाहूँगी कि कुछ बुक्स आप रिकमेंड करें जो नए ध्यानियों को करनी चाहिए, पढ़नी चाहिए शुरू करते ही।
शुरू करते ही तो ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी परमहंस योगानंद जी का बायोग्राफी, जो ऑटोबायोग्राफी है उसको तो पढ़ना ही चाहिए। साथ साथ अगर हम जैसे चक्राज की बात अगर हमारी आ रही है तो हम पहले स्पिरिचुअल रियलिटी मूवी जो है उसको देखें। देन हम जो एथरिक बॉडी के बारे में थोड़ी सी जानकारी लें, नाड़ी मंडल क्या होती है, चक्राज क्या होती है, इसके बारे में थोड़ी बहुत जाने। और चक्राज के लिए खास करके जो बुक है ईस्टर्न बॉडी वेस्टर्न माइंड, उस बुक को आप डेफिनेटली, आनोडिया जुडिथो इसका ऑथर है, इस बुक को पहले पढ़िए। ओके, आपको पत, जब उस बुक को आप पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि अगर आपकी मूलाधार चक्र बैलेंस नहीं है तो आपकी बिहेवियर कैसा है। अगर आप ध्यान के साथ साथ अपनी मूलाधार चक्र को बैलेंस करना चाहते हैं तो आप ध्यान तो करेंगे, लेकिन साथ साथ अपनी बिहेवियर में कहाँ पे हम परिवर्तन लाएंगे उसके बारे में भी उस बुक्स में मेंशन है। तो हर चक्राज को हम कैसे बैलेंस करेंगे, अपनी दिन दिनचर्या में कौन-कौन सा काम करेंगे जिससे कि हमारी चक्रा बैलेंस होगा, वो सारा डिटेल उस बुक्स में है। एंड ध्यान तो करेंगे, बुक्स नॉलेज लेंगे तो ऑटोमेटिकली उसको जब अप्लाई करेंगे तो ये जो चक्रा बैलेंस है ये अपने आप हो जाएगा। तो जानकारी रखिए, इसको इतना ज़्यादा ये मत सोचिए कि चक्रा बैलेंस होना ही है, मुझे एनर्जी डालना ही है, उतना ज़्यादा उसके साथ ना जाके आप साइंस विज्ञान समझिए कि किस वजह से हमारी चक्रा इनबैलेंस है, क्या करने से हमारी चक्रा बैलेंस होएगी। ओके, तो ध्यान के साथ साथ इसके रिगार्डिंग बुक्स भी पढ़िए तो ऑटोमेटिकली आपको जानकारी मिलेगी।
जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं।
यस,
मैम इनका प्रश्न है, क्या चक्रास पर मेडिटेट Meditation करने से पहले हमें कुछ और भी करना चाहिए या न्यू ध्यानी भी चक्रा Meditation कर सकते हैं?
पहली बात तो जैसे मैंने बताया कि अलग से करने की कुछ ज़रूरत नहीं है। जब ऊर्जा प्रवाहित होएगी तो वो चक्राज में जाएगी ही जाएगी, तो अलग से कुछ करना नहीं है। Anapanasati ध्यान करेंगे तभी भी आपकी चक्रा बैलेंस ही होएगी। मेन चक्रा इनबैलेंस क्यों है? क्योंकि उसमें जो ऊर्जा जाना चाहिए वो ऊर्जा नहीं जा पा रहा है। वो ऊर्जा क्यों नहीं जा पा रहा है? आपकी मन की वजह से, मन की अलग-अलग इमोशंस की वजह से। जब आप ध्यान करेंगे तो आपकी इमोशनल लेवल पे जब बैलेंस होएगी, ऊर्जा जब ऑटोमेटिकली अच्छे से फ्लो होएगी, आपकी नाड़ी मंडल शुद्धि होएगी, हर एक एनर्जी सेंटर में जो जिसको चक्रा बोलते हैं उसके भीतर अगर जाएगी तो ऑटोमेटिकली बैलेंस होएगी वो।
जी जी मैम।
ठीक है, तो इसमें नए ध्यानी पुराने ध्यानी का कोई कंपैरिजन नहीं है। जिसको हम नए ध्यानी सोच रहे हैं वो ध्यानी कई जन्मों से ध्यान कर रहा है, इसलिए नए ध्यानी पुराने ध्यानी तो ये जो टैग है वो है ही नहीं,
तो इसीलिए हमारे अनुभव भी अलग-अलग होते हैं, किसी को ध्यान करते ही आ जाते हैं।
अलग-अलग होते हैं। यस, हाँ, किसी को अभी आज आया उसको थर्ड आई विजन्स आते हैं, हम बोलते हैं अरे वो तो अभी अभी आया है, ऐसे कैसे शायद झूठ बोल रहा है।
हम्म।
नहीं, वो कई जन्मों से ध्यान कर रहा है, जब इस बैठते ही उसकी ऑलरेडी उसकी थर्ड आई एक्टिवेशन हुआ है तो वो एक्सपीरियंस कर रहा है।
जी मैम, दर्शक भी जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं।
यस,
हेलो
हाँ।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
हेलो
नागेश।
सर, क्या नाम बताया?
नागेश।
कहाँ से बात कर रहे हैं नागेश जी?
अररिया।
बताइए, क्या सवाल है आपका?
मेरा सवाल Meditation को लेके है।
जी बताइए।
अगर हम ध्यान करते हैं कितने दिनों में फ़ायदा नज़र आएगा?
कितने दिनों में थर्ड आई?
फ़ायदा नज़र आएगा यानी फ़ायदा।
कितने दिनों में बेनिफिट होगा?
हाँ, यही बेनिफिट।
कैसा बेनिफिट चाहिए आपको ध्यान से? आपको कोई प्रॉब्लम है लाइफ में, किस तरह का बेनिफिट चाहिए?
मतलब हम अपने लाइफ में कुछ बदलाव, जैसे हमारे जीवन में बहुत सारे तनाव है एंड हम बहुत डिप्रेशन में रहते हैं थोड़ा बहुत।
जी। जी।
तो, अ, मास्टर, आपकी जीवन में तनाव जो है पहले उसको समझने के लिए तो ध्यान चाहिए। एंड इसमें कोई विधिवत नहीं है, कोई राइटिंग नहीं है कि आप इतना दिन ध्यान करने से ही आपका सब कुछ ठीक हो जाएगा, ऐसा भी कुछ नहीं है। हमें ध्यान करना ही चाहिए। आप खुद इस ध्यान को 40 दिन करके देखिए तो आपको अगर अच्छा लगता है, आप, आपको लगता है कि हाँ मेरे भीतर बदलाव आ रहे हैं, मुझे अच्छा फील हो रहा है, तो आप इस ध्यान को और कंटिन्यू कीजिए। जितना ज़्यादा ध्यान करेंगे उतना आप अपनी प्रॉब्लम्स को समझ पाएंगे और प्रॉब्लम को समझ पाएंगे तो ऑटोमेटिकली उससे बाहर भी निकल जाएंगे। तो इसलिए इस ध्यान को अपनाइए पहले, इसको माइंडसेट मत कीजिए कि कितना दिन करने से ही मुझे ध्यान ठीक होगा। इसलिए हम बोलते हैं लगातार अपना जितना उम्र उतना मिनट लगातार आप 40 दिन तक ध्यान कीजिए एंड इस 40 दिन में आप डेफिनेटली फर्क देखेंगे। उसके बाद जब तक ये जीवन है तब तक हमें ध्यान करते रहना है। Thank you.
जी, तो नागेश जी, जैसे कि मैम ने बताया कि सबसे पहले तो ध्यान को अपनाइए, आज से ही ध्यान को शुरू कीजिए। जितनी आपकी उम्र है मिनिमम उतना ध्यान आपको करना ही करना है। 40 डेज Meditation का चैलेंज लेके आज से ध्यान शुरू करें। हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलेगी, बहुत सारा ज्ञान आपको वहाँ से प्राप्त होगा और आपकी जो ये समस्या है डिप्रेशन की, उससे ओवरकम होने में आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से बहुत मदद मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जी मैम, अगला सवाल जान लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है, मन में Sexual Thoughts हमेशा चलते रहते हैं, कैसे बाहर आए?
तो ये, ये जो अभी जैसे हम मूलाधार चक्र की बात कर रहे थे, ये कहीं ना कहीं चक्रा के इनबैलेंस की वजह से ये होता ही है एंड जेन्युइन है। बेसिकली क्या होता है कि ऊर्जा है, है ना।
पहले तो सेक्सुअल थिंग्स गलत है, ये ये दिमाग से हटानी है। ये एक ऐसा प्रोसेस है जिससे संसार बन रहा है। जब ये ऊर्जा जो मूलाधार चक्र में है, जब ये डाउनवर्ड जाती है तो इससे संसार निर्माण होता है, जब ये अपवर्ड जाता है उससे निर्वाण प्राप्ति होती है। ओके, तो अगर हमें लगता है कि नहीं मुझे अपनी एनर्जी को बैलेंस करना चाहिए, तो हमें ध्यान, ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान करना ही चाहिए।
जी।
ओके, एंड जैसे कि मैंने अभी अभी जस्ट बोला है, नेचर के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, मन को सात्विक, क्या है कि खाने का भी बहुत प्रभाव होती है हमारे जीवन में। जितना हम तामसी खाना खाएंगे उतना हमारी सेक्सुअल डिजायर्स बढ़ेगा। जितना हम नॉन वेज, ड्रिंकिंग एंड तला हुआ भुना हुआ खाना, ये सब जितना हम करेंगे उतना ही मन हमारी तामसिक प्रवृत्ति में परिवर्तित होएगा ही होएगा। तो इसको अवॉइड करने के लिए पहले अपनी खान पान में हमें ध्यान देना है, हमें सा, जो सात्विक फूड है उसमें पहले आना है और रेगुलर Meditation करना है, जिससे कि धीरे धीरे हम अपनी ये जो डिजायर्स हम जिसको बोलते हैं उसमें हम आगे बढ़ सकते हैं या ऊपर उठ सकते हैं। लेकिन इसको गलत है ये मत सोचिए। ओके, thank you.
जी Ma'am, उसके लिए जैसे आपने बताया कि गलत नहीं सोचना, उसके लिए भी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
ध्यान के साथ साथ ज्ञान प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है।
यस, इसलिए ओशो ने बहुत अच्छे से एक टॉक बुक भी है, संभोग से समाधि तक।
जी।
अगर उस बुक्स को हम पढ़ें तो हम बहुत कुछ समझ सकते हैं उस बुक के माध्यम से।
जी।
उसका, उनका टॉक भी है, उनका बुक्स भी है, तो हमें जानकारी चाहिए, है ना।
जी।
हम एक धारणा बन गई है कि सेक्स मतलब गलती है, जिसमें आपके संसार के निर्माण हो रहा है वो गलत नहीं है, लेकिन हाँ वो संसार के निर्माण के लिए हो रहा है कि नहीं, वो मेरा डिजायर बन रहा है, पहले उसको आइडेंटिफाई करना है, then हमें ध्यान करना है, अपनी डाइट में, अपनी फूड में उस परिवर्तन लाना है, तो ऑटोमेटिकली मन शांत होगा। तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, वो जो ऊर्जा निम्नमुखी हो रही है वो ऊर्ध्वमुखी होएगी, तो ऑटोमेटिकली आप निर्वाण की तरफ बढ़ोगे।
जी जी मैम, दर्शक जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं।
यस,
हेलो।
Hello ma'am.
जी नमस्कार, नाम बताइए।
नागेश।
जी नागेश जी, अ, अभी आपसे बात हुई थी, आप कोई और सवाल पूछना चाहते हैं?
हाँ मतलब मेरा मोरे सवाल है।
जी।
कि Meditation करने का सही टाइम क्या है मैम?
जी।
Meditation हम कभी भी कर सकते हैं, कहीं पर भी कर सकते हैं, कोई भी परिस्थिति में कर सकते हैं। इसका कोई फिक्स टाइम नहीं है। जब भी आपको समय मिले आप ध्यान करें, लेकिन प्रत्येक दिन ध्यान करें।
जी, तो नागेश जी, जैसे कि मैम ने बताया कि Meditation यानी कि खासकर Anapanasati ध्यान जो है आप कहीं भी कभी भी किसी भी सिचुएशन में कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम अगला प्रश्न जान लेते हैं।
Yeah.
Ma'am इनका प्रश्न है, जैसे अभी डाइट की आप बात कर रहे थे, तो इन्होंने पूछा है क्या हम डाइट में टी, कॉफ़ी और बिटल नट ले सकते हैं?
वो आ, आपकी बॉडी क्या चाहता है वो देखिए, क्या आपकी मन बोलता है टी लेने के लिए, क्या आपकी बॉडी उसको एक्सेप्ट कर पा रहा है। जितना आप ध्यान करेंगे ना, आप अपने बॉडी के प्रति अवेयर होंगे, आपकी अवेयरनेस बढ़ेगी। जैसे कि मैं अपनी ही एग्जांपल दे के बात करना चाहूँगी, मुझे टी बहुत पसंद है, मतलब मुझे बहुत उसकी टेस्ट जो है ना वो बहुत अच्छा लगता है, कॉफ़ी टी मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब मैं उसको लेती हूँ तो वो मेरी बॉडी उसको एक्सेप्ट नहीं करता है, कहीं ना कहीं उसकी रिएक्शन जो है वो मैं फील कर पाती हूँ, है ना। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि आपकी, आपको पता है कि आपकी बॉडी में ये नहीं, ये बॉडी नहीं ले पा रहा है, परंतु आपकी मन उसके ऊपर हावी हो रहा है। ध्यान से क्या होता है कि आप जान पाते हो, आपकी अवेयरनेस बढ़ती है कि आपको कौन सा डाइट लेना है, कौन सी डाइट नहीं लेना है। आप अब सुन पाते हो अपनी बॉडी को, आप महसूस कर पाते हो अपनी बॉडी को। इसलिए ये, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अपनी बॉडी को कितना सुनते हो, आपकी अवेयरनेस कितना बढ़ रही है। तो ये मैं ये नहीं बोलूँगी ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जो नहीं करना चाहिए वो नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, गार्लिक नहीं खाना चाहिए, मशरूम नहीं खाना चाहिए। बाकी लिसन टू your body, वो क्या बोलता है आपको।
जी मैम, बहुत सारे दर्शकों का प्रश्न ये आता है कि जैसे हम नॉन वेज नहीं खाते, मतलब एनिमल्स को हमें प्यार देना है, हिंसा नहीं करनी है, तो बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि क्या फिर मिल्क हम ले सकते हैं अपनी डाइट में?
मिल्क देखिए यहाँ पे बहुत थोड़ा सा कंट्रोवर्सी जैसा है। मिल्क जो है वो हमारी, अगर हम भारत में देखें तो हम गाय को गौ माता बोलते हैं, है ना।
जी।
जब माँ का दूध बच्चे को नहीं होता है, कम पड़ता है, तो हम उसको आज ए गौ माता उसकी दूध को लेते थे। इस कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट से ही हमें, हम गाय का दूध लेते हैं। तो उस पहले क्या होती थी, घर में हर एक घर में गाय होती थी, उसको प्यार से पाला जाता था।
उसकी बछड़े जो है उसको पिया, पिलाया जाता था, फिर जो दूध बचता था फिर उस दूध को जब हम लेते हैं तो वो हानिकारक नहीं है, उसमें हम हिंसा नहीं कर रहे हैं। लेकिन अगर जो दूध हम ले रहे हैं जिसको ज़बरदस्ती गाय को प्रेग्नेंट, जो कि नेचुरल प्रोसेस से नहीं, पहले नेचुरल प्रोसेस से ही गाय प्रेग्नेंट होती थी, लेकिन अब क्या करा जा रहा है, इंजेक्शन के माध्यम से उसको इंजेक्शन दे के उसको प्रेग्नेंट किया जा रहा है। एंड उसकी जो स्तन से मशीन लगा के उसकी दूध को शक किया जा रहा है, है? तो ये सब तो हिंसा ही है। अगर इस तरह का दूध हम पीते हैं तो डेफिनेटली ये हिंसा में ही जाएगा। इसलिए patriji को एक बार पूछा गया था कि सर दूध लेना गलत है। सर ने बोला कि जब कृष्ण कन्हैया खुद दूध पीते थे तो दूध गलत कैसे हो सकता है? नहीं, लेकिन अगर हाँ उस उसके साथ हिंसा करके वो दूध लाया जा रहा है तो फिर वो गलत है। कई बार आप देखेंगे कि उनकी स्तन में ना बहुत घाएं, मतलब वो जो शक करते हैं तो उसमें पूरा घाव बन जाती है, ब्लड निकल कर, तो वो कितना पेनफुल है। जब ज़बरदस्ती हम उसको प्रेग्नेंट कर रहे हैं तो वो कितना पेनफुल है, है ना। तो आप सोचिए ना इस बात को, थोड़ा सा महसूस कीजिए तो कितना पेनफुल जो थिंग्स है, तो ऑटोमेटिकल जब उस तरह का मिल्क हम लेंगे तो वो डेफिनेटली उसमें क्रूरता है, उसमें हिंसा है।
जी, बहुत अच्छे से आपने समझाया इस प्रश्न को। अगला सवाल जान लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है, अगर हीलर्स किसी की लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं तो किसी को भी हीलिंग लेनी चाहिए क्या? और जो कोई भी प्रॉब्लम होती है क्या वो Meditation से हील हो सकती है?
पहली बात तो दर्शकों को मैं ये बताना चाहूँगी, ब्रह्मर्षि पितामह patriji बोलते हैं हमें किसी को हील नहीं करना चाहिए। फर्स्ट थिंग, अगर आप हीलर के पास खुद जा रहे हो तो ये आप ही जा रहे हो ना उसके पास, वो तो आपके पास नहीं आ रहा है, आप ही उसके पास जा रहे हो ताकि वो आपको हीलिंग कर पाए, है ना। गलती उस, मैं तो ये बोलूँगी कि अगर वो हील कर रहा है तो वो उसको वो अवेयरनेस नहीं है या उसको वो पता नहीं है, इसलिए वो हील कर रहा है। अगर वो ये मैं, हमारी pssm को देख रहा है या patriji को सुन रहा है तो डेफिनेटली हमें हीलिंग नहीं करना चाहिए। अगर हम आज ए पेशेंट हीलर के पास जा रहे हैं तो यहाँ पे हमारी गलती है कि हम उसके पास जा रहे हैं, हम उसके पास जा रहे हैं तभी वो हमें हील कर रहा है। तो फिर वो प्रोसेस में सही गलत की बात कहाँ से आती है? आप, आप ही जाना बंद कर दीजिए ना, तो ऑटोमेटिकली वो जो आपके साथ कर रहा है वो नहीं कर पाएगा। एवरीथिंग इज चॉइस. आपको जोर जबरदस्ती कोई अट्रैक्ट करके मेस्मराइज करके तो नहीं लेके जा सकता ना खुद के पास, आप ही उसके पास जा रहे हैं, तो आप उसके पास जाना बंद कर दो तो ऑटोमेटिकली वो आपके ऊपर अगर कुछ गलत कर रहा है तो वो कर ही नहीं पाएगा। एंड थर्ड थिंग कि ध्यान में अपनी आप हीलिंग होता है।
जो हीलिंग कैपेसिटी उसके वो हीलर के पास है, वही हीलिंग कैपेसिटी आपके भीतर भी है। उसने वो कैपेसिटी को एक्टिवेट किया है, ब्रह्मांड के साथ कनेक्ट होके वो अपनी एनर्जी को इतना बढ़ा दिया है कि वो आप, आप उसकी खुद की एनर्जी आपको दे रहा है, जिससे कि आप हील हो रहे हो। अगर वो यूनिवर्स के साथ कनेक्ट होके ऊर्जा ले सकता है तो आप भी तो ले सकते हो। आपके भीतर, उसके भीतर जो चेतना है, आपके भीतर तो वही चेतना है। तो आप Anapanasati ध्यान करके ब्रह्मांड की ऊर्जा के साथ कनेक्ट होके अपनी आप को एनर्जाइज करके खुद अपना हीलर बन जाइए। बस बात खत्म।
जी मैम, मैम इतनी सारी जानकारी आपने दी है और हमारे इतने सारे दर्शकों के प्रश्नों के उत्तर आपने दिए हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much.
जी तो दर्शकों, इसके साथ ही मैं आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, इस कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि ये कार्यक्रम हम हर हफ्ते गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को शाम चार से पाँच बजे लेकर आते हैं। तो हम आपसे अगले हफ्ते फिर से मिलेंगे, लेकिन उससे पहले आपको याद दिलाना चाहूँगी कि सत्रह जुलाई से हर बुधवार को रात आठ बजे हमारा एक नया कार्यक्रम प्रसारित किया जाएगा, जिसका नाम है लाइफ हो तो ऐसी, जहां आप जान पाएंगे कि लाइफ के अलग-अलग चैलेंजेस को कैसे आप डील कर सकते हैं, क्योंकि इस कार्यक्रम में आएंगे बड़े-बड़े life coaches, motivational speakers, influencer, psychologist, जो आपको बताएंगे कि कैसे आप अपनी लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। सत्रह जुलाई बुधवार रात आठ बजे, समय याद रखिएगा और ज़रूर देखिएगा इस कार्यक्रम को। आज के लिए बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बने रहिए pmc hindi चैनल के साथ। नमस्कार।
pmc hindi बदले जीवन बदले जीवन घर घर में सत्य का दर्शन सत्य दर्शन।